हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। मैं आज आपको python MySQL connector की सहायता से डेटाबेस को कनेक्ट करके बताऊंगा। तो यार सबसे पहले ना मैं नोटपैड ओपन कर लेता हूँ। मैं बेसिकली यार मैंने क्या कर दिया, मैं बेसिकली CRUD operation परफॉर्म करके बताने वाला हूँ डेटाबेस में, ठीक है, यूजिंग python language, जिसके लिए हम लोग यूज करेंगे python MySQL connector, ठीक है। तो यार मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूँ, मैंने जूम इन कर लेता हूँ, ठीक है। अगर आपके सिस्टम में MySQL इंस्टॉल नहीं है तो आप फटाक से गूगल पे जाइए और MySQL इंस्टॉल कर लीजिए। अभी के लिए MySQL में लिख देता हूँ, MySQL इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। अभी के लिए मेरे पास XAMPP सर्वर इंस्टॉल है मेरे सिस्टम में, जिसमें MySQL ऑलरेडी इंस्टॉल है, ठीक है। तो मैं उसको ओपन कर ले रहा हूँ। मैं ये MySQL डाउनलोड पार्ट नहीं इस वीडियो में बता रहा हूँ, मैं वीडियो को छोटा रखने चाहता हूँ यार, क्योंकि ऑलरेडी अपन कवर करेंगे पूरा CRUD operation, ठीक है। तो मैंने देखो यार, मैंने आप बोलोगे अपाची को ओपन किया यार, मैंने इसका GUI वर्जन, मतलब जो MySQL जो PHP MyAdmin देता है, प्रोवाइड करता है, मैं उसको यूज करने वाला हूँ यार, इसलिए मैंने अपाची को भी इंस्टॉल कर लिया, ओपन कर लिया, ठीक है। क्योंकि मैं अभी यहाँ से ओपन करूंगा तो मुझे एक बढ़िया सा GUI दिखा देगा यार, बढ़िया से देखो, बढ़िया सा स्क्रीन दिखाया गया, जहाँ पे मैं जाके न्यू डेटाबेस ऐड कर सकता हूँ, फिर वहाँ पे मैं टेबल ऐड करूंगा, फिर जो भी ऑपरेशन अपन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। बट अभी के लिए बेसिकली मैं करने क्या वाला हूँ, मैं एक बार नोटपैड में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। मैं ना python में, अपना python में एक MySQL connector होता है यार, अपना क्या होता है MySQL में क्या लिख रहा हूँ यार, MySQL connector, MySQL भी बोलते हैं लोग, ठीक है। इसकी सहायता से यार मैं क्या ही लिखे जा रहा हूँ, ठीक है, MySQL connector की सहायता से मैं डेटाबेस को कनेक्ट करूंगा किसके, MySQL के, ठीक है, MySQL DB के। चलो बहुत बढ़िया। तो यार इसके लिए ना मुझे एक रिक्वायर्ड होगा पैकेज का, ठीक है। python में एक पैकेज की रिक्वायरमेंट होगी मुझे इस, इस चीज को, मतलब डेटाबेस को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो मैं इस पैकेज को इंस्टॉल कर लेता हूँ सबसे पहले। यार मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सेम सेम जो प्रोग्राम मैं बताने जा रहा हूँ, मैं एक ब्लॉग के रूप में अपने site latest blog dot co dot in पे पोस्ट किया हूँ, ठीक है। तो मैं एक बार फटाक से उसको ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यार आ, मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ CRUD, ठीक है। मेरा ना इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है, इसलिए यार थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पे CRUD operation in python आप देख सकते हो, बढ़िया से मैंने बहुत अच्छे से पोस्ट लिखा है। आप जाओ यहाँ से, यहाँ से कॉपी करो, बट मैं इस वीडियो में बहुत अच्छे से समझा दूंगा आपको कि कैसे अपन CRUD operation परफॉर्म करते हैं in python using MySQL connector, ठीक है। और इसका जो लिंक रहेगा इस कोड का, मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो आपको कोड का टेंशन नहीं लेना, ठीक है। <laughs> लॉजिक समझो, कोड जाओ मस्त कॉपी करो और यूज करो, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हम हम करेंगे क्या, हम python MySQL connector की सहायता से MySQL DB को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यार इसके लिए मुझे python my MySQL connector भी तो चाहिए। तो लोग हाँ यार चाहिए। तो सबसे पहले मैंने विजुअल स्टूडियो कोड ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम बना देता हूँ। क्या बनाता हूँ, माई CRUD operation, CRUD लिखता हूँ, CRUD कैप्स में लिखता हूँ, CRUD अंडरस्कोर ऑपरेशन, ये बढ़िया रहेगा, ठीक है, डॉट पी वाई, बढ़िया। यार मैं सबसे पहले MySQL connector को इंस्टॉल कर लेता हूँ यूजिंग पिप, ठीक है। तो मैं यहाँ पे भी लिख सकता हूँ या फिर मैं कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करके लिख सकता हूँ, आप कहीं पे भी लिखो यार, ठीक है। कमांड प्रॉम्प्ट मैं कभी यार क्या किया जा रहा हूँ, टाइप कुछ भी कर रहा हूँ, ठीक है। चलो बोल रहे हैं। तो यहाँ पे आप मस्त लिखो पिप इंस्टॉल, इंस्टॉल यार देखो यार मैं कुछ भी लिखा, इंस्टॉल MySQL हाइफन connector. यार मैंने ना मतलब मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ, मैं अगर MySQL dot connector भी लिखता हूँ ना तो भी ये बढ़िया से इंस्टॉल हो जाता है। और अगर MySQL hyphen connector, connector मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल है हाइफन python, बट आप इसको अच्छे से इंस्टॉल करो, ठीक है। Wait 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 collecting, okay okay okay, मैंने सिस्टम अपना रिसेट किया था माइट भी, ठीक है। चलो इसको बढ़िया से डाउनलोड हो जाने दो, ठीक है। तो ये डाउनलोड हो रहा है, अच्छे से होने दो भाई इसको डाउनलोड, ठीक है। बट मैं आपको बोलूंगा कि पिप इंस्टॉल MySQL connector, अगर MySQL dot connector भी आप यूज करोगे तो it will work absolutely fine, ठीक है। आप बढ़िया से जो भी आपको वर्जन यूज करना है करो, ठीक है। इसको इंस्टॉल हो जाने दो MySQL hyphen connector dot python को, हाइफन python को, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो मेरा यार python MySQL connector तो एकदम बढ़िया से झकास तरीके से इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। तो मैं करने क्या वाला हूँ यार, बट मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप यार pip install install MySQL MySQL dot connector करके भी आप कर सकते हो यार। मैंने ऐसे किया था एंड it works, ठीक है। बट अगर नहीं चल रहा है तो फिर आप आराम से यार MySQL hyphen connector hyphen python करके करो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया यार, मैं अभी के लिए इसको क्लियर कर लेता हूँ, क्लियर मैं लिख के इसको क्लियर कर लेता हूँ, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, अपना तो MySQL connector बहुत बढ़िया से इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। तो मैंने इसको इंपोर्ट कर रहा हूँ यार। मैं यार मैंने सबसे पहले एक टेबल बना लेता हूँ जहाँ पे मैं ऑपरेशन परफॉर्म, जो अभी मैंने MySQL PHP my admin का हमने GUI open किया, ठीक है। यहाँ पे जाके मैं एक टेबल बना रहा हूँ। अब बेसिकली ये काम MySQL की सहायता से भी कर सकते हो, जो आप, आप अभी MySQL download किए रहोगे, ठीक है। आपके सिस्टम में अगर ऑलरेडी है तो आप वहाँ पे जाओ, उसका CLI अगर आप कमांड प्रॉम्प्ट भी ओपन करें वहाँ पे जाओ, न्यू डेटाबेस क्रिएट करो, उसके बाद टेबल क्रिएट करो। एकदम आप यार, आप अगर कमांड के थ्रू करना चाहते हो तो सेम यार आप बढ़िया से करो, ठीक है। बट मैं अभी तो <laughs> जी वाई यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं न्यू पे गया, ठीक है, मैं डेटाबेस ऐड कर रहा हूँ। मैं डेटाबेस किस नाम से ऐड करूँ यार, मैं ऐड कर रहा हूँ CRUD, ठीक है, CRUD के नाम से मैं बना रहा हूँ डेटाबेस, CRUD, ठीक है। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, मैंने क्रिएट कर दिया। मेरा CRUD नाम से डेटाबेस क्रिएट हो चुका है। मैंने यहाँ पे टेबल बना रहा हूँ। टेबल मैं किस नाम से बनाऊँ यार, हम्म, मैं टेबल किस नाम से बनाऊँ, मैं टेबल बनाता हूँ स्टूडेंट, स्टूडेंट अंडरस्कोर डेटा, ठीक है, underscore data, student underscore data नाम से मैंने टेबल बना दिया। मैंने इसमें कॉलम तीन रखना चाहता हूँ यार, मैं बहुत बड़ा नहीं करने वाला हूँ इस टेबल को, ठीक है। ठीक है, लोड हो रहा है, लोड हो रहा है, लोड हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं पहला देता हूँ स्टूडेंट का आईडी, ठीक है, जो कि इंट में रहेगा, ठीक है। उसके बाद मैं देता हूँ स्टूडेंट का नेम। यार मैं ना अगर आपको जो पाई मैंने P H P my my admin का जो हम यूज़ कर रहे हैं जी वाई वर्जन, यहाँ पे डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, इसको यूज़ कैसे करते हैं, इसको अगर समझने में कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट करो, ठीक है, मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो मैं नेम के बाद उसका ईमेल आईडी दे देता हूँ यार, ईमेल, ईमेल आईडी, ठीक है, ईमेल बस देता हूँ, ठीक है, आप समझ जाना ईमेल आईडी है। चलो बहुत बढ़िया, ये इंट होगा, नेम वेयर कर रख लेता हूँ, ईमेल को भी वेयर कर रख लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद इसका लेंथ, आईडी का लेंथ मैं दस देता हूँ, पचास देता हूँ, <laughs> ठीक है। उसके बाद इसका भी फिफ्टी कर देता हूँ, मैं अभी के लिए रैंडम कुछ भी कर दे रहा हूँ, ठीक है, फिफ्टी कर दे रहा हूँ। मैं आईडी को एज अ प्राइमरी की बनाना चाहता हूँ यार, मैं इसको ऑटो इंक्रीमेंट कर दे रहा हूँ, ठीक है, ऑटो इंक्रीमेंट कर दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि अपने को कोई इश्यू ना हो। मैं इसको सेव कर दे रहा हूँ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, मेरा यार टेबल नेम तो झकास बन गया। मैं अगर चाहूँ तो इसको प्राइमरी की बना सकता हूँ, ठीक है, इट्स अप टू यू यार, इट्स अप टू यू, ठीक है, आप करो ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया यार, ये चेंज हुआ कि नहीं प्राइमरी की, ठीक है, नहीं यार कुछ तो इशू आ रहा है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसको एज इट इज रखता हूँ, ये ऑलरेडी प्राइमरी की है यार, क्या है यार मैं, <laughs> ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, तो मैं अभी अपने python प्रोग्राम में आता हूँ। तो यार मैं करने क्या वाला हूँ यहाँ पे, मैं एक बार नोटपैड में आपको समझा देना चाहता हूँ। मैं CRUD operation सबसे पहले तो मैं यार, मैं पहला स्टेप मेरा रहेगा, स्टेप फर्स्ट जो मेरा रहने वाला है वो रहेगा डेटाबेस से मैं कनेक्ट करूंगा, ठीक है, डेटाबेस से, डेटाबेस से कनेक्ट करूंगा, डेटाबेस कनेक्शन लिख दे रहा हूँ, ठीक है, कनेक्शन, बहुत बढ़िया। उसके बाद मैं ना मतलब CRUD operation में मैं सबसे पहले बनाने वाला हूँ, मैं यहाँ पे ऐसा टाइप करके बोल रहा हूँ, सबसे पहले मैं बनाने वाला हूँ, क्या बनाने वाला हूँ कि इंसर्ट मतलब कि क्रिएट, मतलब इंसर्ट करूँ। मैं इंसर्ट नाम से एक मेथड बनाऊंगा जो कि नेम और क्या लेगा, ईमेल लेगा एज अ आर्ग्यूमेंट, ठीक है, और ठीक है अपने डेटाबेस में इंसर्ट करके दे देगा। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ डेटा विल बी इंसर्टेड, ठीक है।
इंसर्टेड, ठीक है। अब स्पेलिंग देख लेना यार, मैं अगर कुछ गलत कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ठीक है, सेकंड नंबर में मैं बनाऊंगा इंसर्ट के बाद मैं क्या करूंगा, अपडेट करना चाहूंगा। तो मैं एक, एक अपडेट नाम का मेथड करूंगा, लूंगा, ठीक है, मेथड बनाऊंगा जहां पे मैं चाहूंगा यार आईडी के थ्रू अपडेट हो, ठीक है, आईडी के थ्रू अपडेट हो, या फिर आप यार नेम के थ्रू भी अपडेट कर देते हो ना, मैं नेम के थ्रू कर रहा हूँ, ठीक है, नेम आईडी के थ्रू करते हैं यार, आईडी ज़्यादा क्योंकि आईडी अपना यूनिक है, ठीक है, आईडी और क्या उसके बाद नेम, नेम अपडेट करना चाहता हूँ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, नेम ना करके यार ईमेल करो यार, नाम तो कोई जल्दी अपडेट करता नहीं, ईमेल करता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको कंसिस्टेंट रखना चाहता हूँ यार, आप कुछ भी करो यार, ठीक है। आ, तो मैं बोला data will be, data will be updated, updated correct. तो यार मैं ना थर्ड मेथड बनाऊंगा, थर्ड मेथड यार मैं बनाऊंगा डिलीट का, कि मैं डिलीट करूंगा मैं आईडी के बेस पे, आईडी अगर दो तो भाई डिलीट कर दो, ठीक है। आईडी अगर दो बन, अगर दिया जाए तो बंदे को data should be deleted, data should be deleted, correct, ठीक है। मैं एक और मेथड बनाऊंगा यार, फोर्थ मेथड मैं क्या बनाऊंगा कि यार मैं डेटा को फेच करना चाहता हूँ, फेच ऑल डेटा, ठीक है। इस नाम से मैं एक मेथड बनाऊंगा जहाँ पे कि मैं कुछ नहीं लूंगा यार, क्योंकि मुझे सारा डेटा चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे करूंगा return all data, data available in database, ठीक है, डेटाबेस करेक्ट। यार मैं क्या कर रहा हूँ यार, ठीक है, डेटाबेस, चलो बहुत बढ़िया। तो ये अपना सही है, ठीक है। तो मैं चार मेथड को बनाने वाला हूँ python में, ठीक है, python के कोड अपने अपन हमने जो हमने यार मैं क्या कर रहा हूँ भाई, जो अभी मैंने एक python में प्रोग्राम बनाया है CRUD operation dot P Y, यहाँ पे हम इस प्रोग्राम को, इस जो सारे CRUD operation है इसको परफॉर्म करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं सबसे पहले यार इस जो अपन ने इंस्टॉल किया था MySQL connector उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, MySQL dot connector, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया यार, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। चलो बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद मैं क्या, मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे एक कनेक्शन बनाता हूँ माई डीबी। मैंने अपना जो अभी हमने डेटाबेस बनाया है, हमने जो भी हमारा सर्वर है, लोकल सर्वर है, क्या है, रूट पासवर्ड क्या है, डेटाबेस नेम क्या है, मैं सेट कर रहा हूँ, मैं एक कनेक्शन क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक माई में बेसिकली ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ कनेक्शन के लिए, ठीक है। कनेक्शन डॉट मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, किसको कनेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ना यार कुछ आर्गुमेंट लेता है, जैसे होस्ट, अपना होस्ट क्या है, अभी के लिए मैं लोकल होस्ट यूज कर रहा हूँ यार, ठीक है। जो अपना MySQL का मैं लोकल होस्ट यूज कर रहा हूँ, लोकल होस्ट करेक्ट। उसके बाद लोकल होस्ट के बाद मेरा जो पासवर्ड है, मैं पासवर्ड से पहले मैं यूजर यूज कर रहा हूँ यार। यूजर, यूजर कौन सा है, मतलब मेरा यूजर नेम है ना, करेक्ट। मेरा यूजर नेम क्या है, मेरा यूजर नेम है रूट अभी के लिए, ठीक है।
अब अगर बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ कर रहे हो MySQL का जो सी कुछ भी कोई सा भी वर्जन तो उसका बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपने कुछ सेट नहीं किया है तो यूज़र नेम रूट ही रहता है, ठीक है? तो माई मैं जो जैम्प यूज़ कर रहा हूँ वहाँ पे भी मेरा by default user name root ही है। मैं पासवर्ड डाल दे रहा हूँ यहाँ पे पासवर्ड पासवर्ड मेरा अभी मैंने कुछ नहीं डाला तो मैं पासवर्ड ब्लैंक डालता हूँ, ठीक है? अगर आपने कुछ पासवर्ड सेट किया है तो यहाँ पे आप अपने डेटाबेस में जो भी पासवर्ड सेट किया आपने, ठीक है? MySQL में आप उसको डाल दो, ठीक है? और मैं डेटाबेस यहाँ पे लिख रहा हूँ डेटाबेस डेटाबेस मेरा डेटाबेस का नाम अभी मैंने बनाया है, देख लेते हैं यार, मैं भी भूल गया, ठीक है? CRUD ठीक है? तो मैं यहाँ पे CRUD डाल दे रहा हूँ सी आर यू डी चलो बहुत बढ़िया। तो यार मैंने कनेक्शन तो कर लिया है, ठीक है? कनेक्शन तो कर लिया है झकास तरीके से। मैं एक बार यार चला के देखता हूँ, कुछ इश्यू तो नहीं आ रहा है, ठीक है? मैंने एक पहले कर्सर बना लेता हूँ जिसके थ्रू मैं क्वेरी एग्जीक्यूट करूँगा, ठीक है? जो भी मेरे कमांड्स रहेंगे मैं उसको एग्जीक्यूट करूँगा। मैं बोल रहा हूँ माई कर्सर माई कर्सर ही बना देते हैं, कुछ भी बनाओ यार। जैसे मैंने माई डी भी किया है, मैंने माई कर्सर करता हूँ, ठीक है? आई कर्सर, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। इज इक्वल टू मैं क्या करता हूँ, इस माई डी बी में से माई डी बी मैंने माई डी बी जो भी अपन ने कनेक्शन किया है डॉट कर्सर नाम का यहाँ पे एक फ़ंक्शन होता है, ठीक है? तो मैं मस्त माई कर्सर नाम का एक I can say like मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया है, जिसके थ्रू अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मैं क्वेरी एग्जीक्यूट करूँगा, ठीक है? जो भी मैं क्वेरी लिखूँगा इसके थ्रू मैं क्वेरी को एग्जीक्यूट करूँगा। तो अभी मैं इसको चला के देखता हूँ यार, कुछ इश्यू वगैरह तो नहीं आ रहा है, अपन ने कुछ कनेक्शन में तो गड़बड़ नहीं करते, नहीं यार अभी तो मुझे कुछ इश्यू नहीं आया, मतलब यार अभी तक तो कनेक्शन वगैरह सब झकास तरीके से चल रहा है, ठीक है? चलो बहुत बढ़िया। तो यार अभी जो अपन ने मेथड, जो हमने मेथड यहाँ पे लिखे हैं, यहाँ पे जो इंसर्ट अपडेट डिलीट का, मैं वहाँ पे यहाँ पे इसको पूरा कर लेता हूँ मेथड को। तो मैं डिफ फ़ंक्शन बना रहा हूँ इंसर्ट का, इंसर्ट इंसर्ट डेटा लिख देता हूँ, ठीक है, अच्छा रहेगा, ठीक है। इसमें मैं नेम दूंगा जो कि हमने यहाँ पे बनाया है, नेम और ईमेल, ठीक है, नेम और ईमेल, नेम और ईमेल, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे मैं अभी के लिए पास कर दे रहा हूँ, ठीक है, अभी के लिए मैं उसमें बताऊंगा वो कर दूंगा क्या, ठीक है। उसके बाद मैं अपडेट अपडेट डेटा, इसमें मैं आईडी दूंगा, आईडी दूंगा, उसके बाद ईमेल दूंगा, जैसा कि हमने मेथड में बनाया कि हमें ईमेल अपडेट करेंगे। मैं भी इसको पास कर दे रहा हूँ। मैं जल्दी जल्दी यार आ, बना रहा हूँ क्योंकि मैं वीडियो को बहुत लंबा नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। डिलीट बट हो रहा है यार <laughs> फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं, ठीक है। डिलीट के स्पेलिंग में गलत कर रहा हूँ, डिलीट डेटा, ठीक है। मैं आईडी इसमें पास कर रहा हूँ, आईडी के थ्रू डिलीट करेगा हमारा डेटा। मैं अभी के लिए फ़ंक्शन बनाने दे रहा हूँ, अभी के लिए मैं पास किए जा रहा हूँ, ठीक है। फिर डेफ, फिर मैं बोलूँगा फेच फेच ऑल डेटा, ठीक है। मैं इसमें पूरे डेटा को फेच कर रहा हूँ इसलिए मैं कुछ पास नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए मेरा चार मेथड जो है झकास तरीके से मैं टेम्पलेट मैं, मैं बता मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने टेम्पलेट बना लिया है बेसिक के हम करने क्या वाले हैं, ठीक है। हालांकि हमने कोड अभी नहीं लिखा, ठीक है, तो मैं कोड अभी लिख रहा हूँ। इंसर्ट के लिए मैं कोड लिख रहा हूँ, ठीक है। इंसर्ट के लिए अपन क्या है मैं इसको थोड़ा फॉर्मेट कर देता हूँ यार, अच्छा लगे दिखने में, दिखने में भी अच्छा लग, लगने मांगता है, ठीक है।
ठीक है, बहुत बढ़िया। तो मैं क्या करूँगा यार, मैं एक एक मेथड बनाऊँगा, ठीक है, फिर एक एक अपन टेस्ट करेंगे, ठीक है। मैंने, मैं पहले इंसर्ट डेटा वाला मेथड जो है उसको पूरा करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करने क्या वाला हूँ, मैंने इन सारे ऑपरेशन को ट्राई एंड एक्सेप्ट लिखूँगा। ट्राई एंड एक्सेप्ट, एक्सेप्ट के बाद मैं क्या, क्या करने वाला हूँ कि ताकि अपने को कुछ ऐसे इशू वगैरह आए तो अपना ना जो प्रोग्राम है वो बंद ना हो जाए। एक्सेप्शन एज मैं ई कर देता हूँ ता, ताकि मैं प्रिंट कर सकूँ एक्सेप्शन को भी क्या आ रहा है, ठीक है। क्योंकि अगर आप डेटाबेस के साथ कुछ भी कर रहे हो ना तो मैं तो आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप ट्राई एक्सेप्ट यूज करो यार। मैं आपको बाद में वीडियो बना के बता दूँगा कि वर्क कैसे करता है अगर आपको नहीं पता तो, ठीक है। क्योंकि अगर आपको कुछ इश्यू आ रहा है तो आपका यार प्रोग्राम वहीं पे क्लोज ना होना चाहिए, ठीक है। तो मैं ट्राई के अंदर क्या लिख रहा हूँ, बट यार ये रिकमेंडेड नहीं है, आप नहीं भी करो तो भी चलेगा, ठीक है। ट्राई एक्सेप्ट ना करो तो भी चलेगा। तो मैं ट्राई में क्या करने वाला हूँ, मैंने जो अभी कर्सर बनाया है, माई कर्सर नाम से मैंने वेरिएबल बनाया है, ठीक है। मैं उसमें एग्जीक्यूट करता हूँ, एग्जीक्यूट करता हूँ, एग्जीक्यूट की स्पेलिंग मैंने सही लिखा है, एग्जीक्यूट करता हूँ, क्वेरी एग्जीक्यूट करता हूँ, ठीक है। तो यार इस क्वेरी को मैं ना, मतलब इस क्वेरी को मैं चाहूँ तो एक आ, अलग से वेरिएबल में बना सकता हूँ, एसक्यूएल नाम से बना सकता हूँ, एसक्यूएल क्वेरी, ठीक है। मैं ऐसे कर रहा हूँ, आपको ज़्यादा अच्छा आसानी रहेगा समझने, Q U E R Y, ठीक है। SQL query is equal to, मैं डबल कोट्स में लिख रहा हूँ, ठीक है, ताकि मैं यहाँ पे डाल सकूँ एसक्यूएल क्वेरी इजीली। बहुत बढ़िया। तो एसक्यूएल क्वेरी में मैं करने क्या वाला हूँ, मैं यहाँ पे करने वाला हूँ इंसर्ट। मैं अपना जो नॉर्मल अपना एसक्यूएल का क्वेरी है वही चलाने वाला, इंसर्ट कर रहा हूँ ना, इंसर्ट इनटू टेबल नेम मेरा क्या था, टेबल नेम मेरा क्या था यार, एक बार मैं देख लूँ तो टेबल नेम मेरा है स्टूडेंट डेटा, ठीक है, student data, student underscore data, data यार दया नहीं, ठीक है, स्टूडेंट डेटा। अब उसके बाद मैं अपना जो आ, हमारा कॉलम नेम है उसको मैं देने वाला हूँ। कॉलम नेम मेरा क्या है यार, क्या है यार अपना कॉलम नेम क्या है, क्या है, मैं एक बार देख लेता हूँ यार। नेम है और ईमेल है, ठीक है, नेम ईमेल, नेम यार का एन कैपिटल में, ठीक है, तो मैं उसको थोड़ा सा ध्यान दूँ, नेम एंड ईमेल, ठीक है। और वैल्यूज, वैल्यूज क्या है, वैल्यूज क्या है, इसके लिए वैल्यूज तो मैं पास करूँगा यहाँ से फंक्शन के थ्रू ना, बट मैंने यार यहाँ पे जैसे वैल्यूज में मैं अगर दूँगा कुछ तो मैं कोट्स में दूँगा, ठीक है, ऐसे कोट्स में दूँगा क्योंकि दोनों स्ट्रिंग है, ठीक है। बट यार कोट्स में अगर मैं दूँगा कुछ तो मैं इसके अंदर वेरिएबल कैसे पास करूँगा, तो मैंने यहाँ पे एफस्ट्रिंग यूज कर लेता हूँ यार, एफस्ट्रिंग यूज कर लेता हूँ। एफस्ट्रिंग अगर आपको नहीं पता तो एफ नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कि एफस्ट्रिंग की सहायता से हम किसी भी स्ट्रिंग में अपना जो वेरिएबल है उसको इंसर्ट कर सकते हैं करली ब्रेसेस के अंदर, ठीक है। तो यार मैं आपको एक वीडियो बना के बता दूँगा कि एफस्ट्रिंग कैसे वर्क करता है। यार इस वीडियो के अंदर मैंने बहुत सारे ऐसे टॉपिक बोल दिए जिसमें आप मैं, मैंने आपको बोला कि मैं वीडियो बना के बताऊँगा और मैं जरूर वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। तो मैं ऐसे इंसर्ट कर ले रहा हूँ नेम यहाँ पे करली ब्रेसेस के अंदर, ठीक है। ऐसे अपन एफस्ट्रिंग यूज करते हैं python में, ठीक है।
चलो बहुत बढ़िया। तो यार आ, मैंने अभी के लिए तो नेम और ईमेल को यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। तो यार मैं MySQL dot execute मैंने एग्जीक्यूट भी कर दिया अपना क्वेरी, ठीक है। मैं क्या कर देता हूँ, मैं अभी MySQL my DB dot इसको मैं कर देता हूँ, क्या कर देता हूँ यार, जो भी मैंने मतलब जो भी मैंने मतलब कोड लिखा है यहाँ पे उसको मैं क्या करना चाहता हूँ यार, मैं उसको करना चाहता हूँ एग्जीक्यूट करना चाहता हूँ ना। MySQL dot my DB क्या था यार मेथड कनेक्ट करने के लिए, MySQL मैंने आ, क्या किया, मैंने इसको एग्जीक्यूट किया query, execute query execute query करने के बाद मैं मैं क्या किया यार, मैंने पहले कर्सर क्रिएट किया, ठीक है, फिर मैंने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया, फिर मैं माई डीबी मतलब डेटाबेस में कमिट करना चाहता हूँ, करेक्ट मैं कमिट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सीधे सीधे कमिट कर ले रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कमिट कर लिया, मैंने कमिट कर लिया, ठीक है। यार मैं एक बार ना इसको प्रिंट करके यहाँ पे भी लिख देता हूँ कि सक्सेसफुली सक्सेसफुली यार ये क्या ओपन हो जा रहा है, successfully inserted data, inserted data, ठीक है। यार मैं इसको एक बार चला के देखना चाहता हूँ यार। सबसे पहले चलाने के लिए मैंने कॉल करता हूँ उस इंसर्ट, आप ना मस्त मेन मेथड बनाना, उसके अंदर सारे मेथड्स को कॉल करना जो भी है, मतलब इंसर्ट अपडेट डिलीट, बट मैं अभी यार टेस्टिंग के लिए यहीं पे कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे नाम में दे रहा हूँ, मैं अपना नाम ही दे रहा हूँ दीपक, ठीक है। और ईमेल आईडी में कुछ भी देता हूँ, Deepak at the rate at the rate Gmail dot com, Gmail dot com, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ यार, एज एक्सपेक्टेड बढ़िया से रन हो जाना चाहिए, ठीक है। सक्सेसफुली इंसर्टेड डेटा। अब मैंने अपने डेटाबेस में जाता हूँ, देखता हूँ हुआ भी है या फिर हमें बस भौकाल ही दिख रहा है, ठीक है। यार आप देख सकते हो यार एकदम बढ़िया से एकदम झकास तरीके से हमारा डेटा यहाँ पे डेटाबेस में इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। यार मतलब अपना इंसर्ट मेथड तो यार एकदम एकदम भाई एकदम झकास चल रहा है। आप नीचे लिखो कि insert method successfully created, has been successfully created, ठीक है। मतलब आपने बना लिया है इंसर्ट करने के लिए मेथड, ठीक है। तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आप यहाँ तक वीडियो देखे, ठीक है। तो अपन अब अपडेट डेटा के लिए मेथड बनाते हैं, ठीक है। तो मैं अपडेट में करने क्या वाला हूँ, मैं जैसे कि आईडी ले रहा हूँ, उस आईडी के थ्रू ईमेल को अपडेट करूंगा, ठीक है। तो मैं सबसे पहले सेम मैं क्या करने वाला हूँ, एसक्यूएल क्वेरी में इसको भी ट्राई ट्राई यार ये अपना बेस्ट प्रैक्टिस है कि अपन ट्राई एक्सेप्ट यूज करते रहे, ठीक है, ताकि कुछ अगर एरर आता है कोड में तो हमारा कोड ना रुक जाए भाई, ठीक है। एक्सेप्शन एज ई, हमारा कोड मतलब हमारा प्रोग्राम ना बंद हो जाए, ठीक है। मैं प्रिंट कर देता हूँ ई को, ठीक है, जो भी एक्सेप्शन आएगा अपने को प्रिंट होकर आ जाएगा। फिर इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से सेम एसक्यूएल क्वेरी नाम का एक वेरिएबल लेता हूँ। यार मैं नाम वेरिएबल का एसक्यूएल क्वेरी लिख रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि एसक्यूएल क्वेरी ही रहेगा। आप कुछ भी लिखो यार, you are free to do, ठीक है। <laughs> मुझे सूटेबल है, मुझे अच्छे से पता चले कि आपको भी मैं कोड दूँ तो आपको पता चले कि अच्छा एसक्यूएल क्वेरी ये था जिसको अपन ने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया, ठीक है। ऐसा लगे। आप अगर नहीं चाहते एसक्यूएल क्वेरी बनाना तो जो एफ स्ट्रिंग वाला पूरा डेटा है ना, इसको कॉपी करो, मस्त यहाँ पे, यहाँ पे पेस्ट कर दो एज इट इज, ठीक है। आपका एक लाइन बच जाएगा। <laughs> बट मैं यार थोड़ा सा यहाँ पे सिस्टमेटिक ढंग से लिख रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं अपडेट का कर रहा हूँ, अपडेट क्या कर रहा हूँ, अपडेट का कमांड लिख रहा हूँ आईडी के थ्रू। तो मैं अपडेट के लिए क्वेरी क्या है, अपना टेबल नेम क्या है, स्टूडेंट डेटा ना। तो मैं अपडेट टेबल नेम होता है ना, अपडेट टेबल नेम, फिर उसके बाद मैं करता हूँ सेट, सेट क्या करता हूँ, ईमेल, सेट क्या करता हूँ, ईमेल, टेबल नेम ईमेल यार, ईमेल, ठीक है। ईमेल इज इक्वल टू क्या करता हूँ, ईमेल इज इक्वल टू, इसको डबल कोट्स में डालता हूँ, इसको भी एफ स्ट्रिंग में लेता हूँ यार, और यहाँ पे मैं अपना करली ब्रेसेस में ईमेल डाल देता हूँ, जो मेरा जिसको मैं यहाँ वाला इसको अपडेट करना हो, ठीक है, इससे। चलो ठीक है, वेयर में वेयर एक कंडीशन दे देता हूँ, वेयर, वेयर आईडी, ठीक है, ID is equal to, ID is equal to क्या है, इसको, इसको डबल कोट्स में ना दूंगा क्योंकि आईडी मेरा ना इंटीजर है, ठीक है, तो मैं इसको ऐसे ही दे रहा हूँ आईडी, यहाँ से पास कर रहा हूँ, ठीक है। तो यार मैंने तो लिख दिया है बढ़िया से, ठीक है, आशा करता हूँ कि काम करेगा, ठीक है। मैं इसको चेक कर लेता हूँ यार, पहले अपन MySQL, MySQL यार माई कर्सर एग्जीक्यूट करते हैं, डॉट एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट नहीं आ रहा है भाई, ठीक है, <laughs> भाई डिफॉल्ट ऐसे करने पे। चलो ठीक है, मैं ना एसक्यूएल क्वेरी लिख देता हूँ, एसक्यूएल क्वेरी, फिर इसको अपन फिर से क्या करेंगे, कमिट करेंगे, किसमें, माई, माई डीबी डॉट कमिट। चलो बहुत बढ़िया। तो यार मैंने कमिट कर दिया इसको, बहुत झकास तरीके से मैंने इसको कमिट कर दिया यार, चलना चाहिए। मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ एक बार कि भाई updated, record updated, record updated, यार क्या आ जा रहा है भाई यहाँ पे, अपडेटेड सक्सेसफुली, सक्सेसफुली, ठीक है। यार मैं इसको एक बार सेव कर लेता हूँ, फिर मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। मैं यार नीचे से क्लियर कर देता हूँ यार मैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो यार मैंने रन किया, ओ सॉरी यार, मैंने फिर से क्या दीपक नाम के बंदे को, मतलब फिर से मैंने एक रिकॉर्ड ऐड कर दिया क्योंकि मैंने यहाँ पे अपडेट वाला फंक्शन नहीं चलाया था, वो इंसर्ट वाला ही चला गया। ये आप देखोगे यहाँ पे चूंकि हमने नेम और ईमेल पे कोई कंस्ट्रेंट नहीं लगाया कि यूनिक नहीं होना चाहिए, इसलिए दोबारा सेम रिकॉर्ड इंसर्ट हो गया, बट आईडी चेंज है क्योंकि हमने आईडी पे ऑटो इंक्रीमेंट लगाया और ये प्राइमरी की है तो ये डुप्लीकेट नहीं हो सकती, ठीक है। तो मैं इसको कमेंट करते हुए इस मैं यहाँ पे ना एक लिख देता हूँ अच्छे से कमेंट यार कि method call for for inserting data, insert, inserting स्पेलिंग गलत है भाई, अब देख लेना यार स्टैटिक डेटा, ठीक है। अब उसके बाद मैं एक मेथड कॉल कर रहा हूँ, मेथड कॉलिंग फिर से कर रहा हूँ, method calling for updating the data, updating updating dating भाई द डेटा, करेक्ट। चलो बहुत बढ़िया। तो मैं यार अपडेट डेटा को कॉल कर रहा हूँ। मैंने चाहता हूँ कि जो मेरा फर्स्ट फर्स्ट वाला वैल्यू जिसका आईडी वन है उसका ईमेल आईडी Deepak at the rate Gmail dot com से चेंज होकर कुछ और हो जाए। तो मैं बोल रहा हूँ जिसका फर्स्ट आईडी है उसका ईमेल आईडी जो है क्या हो जाए, तिवारी हो जाए, Tiwari at the rate Gmail dot com, correct. तो यार मैं इसको चलाता हूँ और एज एक्सपेक्टेड चलना चाहिए, देखते हैं कुछ इश्यू रहेगा तो अपन फिक्स करेंगे। रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, मैं एक बार जाके यहाँ पे रिलोड कर लेता हूँ। यार देख लो यहाँ पे एकदम झकास तरीके से अपना ये रिकॉर्ड अपडेट हो चुका है। मतलब आप सेकंड मेथड भी कंप्लीट कर लिए हैं भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, ठीक है। आप अपने लिए कॉन्ग्रेचुलेशन लिख दो कमेंट में, ठीक है। आप अपने लिए लिखोगे क्योंकि आपने कंप्लीट कर लिया है। चलो यार मैं इसको कमेंट करता हूँ तो फिर से अपना जाके अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो अपडेट अपन ने अभी अपने को क्या करना है, रिकॉर्ड का करना है भाई कंप्लीट। तो मैं क्या करता हूँ यार, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यार, क्योंकि बस अपने को ना एसक्यूएल क्वेरी चेंज करनी है, बाकी सब तो कोड सेम ही है, ठीक है। तो मैं क्यों भाई बार बार लिखूं, ठीक है। और यहाँ पे रिकॉर्ड की जगह पे मैं लिख देता हूँ deleted, deleted records, deleted deleted record successfully, ठीक है। तो डिलीटेड रिकॉर्ड सक्सेसफुली मैं लिखती हूँ यहाँ पे, लेकिन यार अपने को क्वेरी भी चेंज करनी है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे ना अपने को आईडी के अकॉर्डिंग, आईडी के अकॉर्डिंग डिलीट करना है ना, जिस जो आईडी है उसके अकॉर्डिंग डिलीट कर दो। मैं कर रहा हूँ डिलीट, डिलीट फ्रॉम, फ्रॉम किधर गया भाई, क्या लिखा है, फ्रॉम टेबल नेम क्या है, टेबल नेम क्या है अपना, स्टूडेंट डेटा, स्टूडेंट डेटा किधर गया है, student data, delete from student data where, where क्या हो गया, वेयर आईडी, ठीक है। मैं आईडी मतलब कि आईडी के थ्रू कर रहा हूँ, मतलब आईडी इज इक्वल टू जो अभी अपन यहाँ से, मतलब इसको भी एफस्ट्रिंग में मैंने लिखा है, तो आईडी क्या है मेरा जो यहाँ से मैं ले रहा हूँ, ठीक है, जो फंक्शन के थ्रू लूंगा, इस आईडी पे जो उसको डिलीट कर दो। तो मैं ना सेकंड वाले को डिलीट करूंगा, ठीक है। और अपना एग्जीक्यूट एकदम सेम है, कमिट भी सेम है, ठीक है, सब बढ़िया से है। तो यार मैं अभी डिलीट वाला चला के देखता हूँ चल रहा है कि नहीं, ठीक है। तो मैं कर रहा हूँ, मैं कमेंट कर दे रहा हूँ method, method calling for, for deletion, deletion ऐसा लिख दे रहा हूँ यार, आप समझ जाना भाई, ठीक है। फिर उसके बाद मैं कर दे रहा हूँ डिलीट में डेटा कॉल कर रहा हूँ जिसमें मैं आईडी पास मतलब सेकेंड रो, मतलब ये वाला सेकेंड आईडी के लिए जो डेटा है इसको डिलीट हो जाना चाहिए। तो मैं इसको ऐसे करके डिलीट कर रहा हूँ, डिलीट रिकॉर्ड सक्सेसफुली मैं एक बार रिफ्रेश कर दे रहा हूँ। भाई अपना प्रोग्राम एकदम झकास चल रहा है यार। डिलीट रिकॉर्ड सक्सेसफुली बढ़िया। सेकंड वाले पे डिलीट हो गया। यार हम तो यार काफ़ी बढ़िया से एकदम यार कर रहे हैं यार। मैं ना एक और रिकॉर्ड ऐड कर लेता हूँ यार, ताकि मैं ना जब आ, अभी फेच के लिए करूँ तो यार कुछ अपने पास रिकॉर्ड हो। तो मैं इंसर्ट वाले के लिए दीपक की जगह पे कर लेता हूँ आनंद। ठीक है, आनंद को कर लेता हूँ, आनंद का ईमेल आईडी डाल देता हूँ भाई, Anand at the rate Gmail dot com ठीक है। तो मैं इसको एक बार चला लेता हूँ सक्सेसफुली, ठीक है। यहाँ पे आनंद का डेटा आ जाना चाहिए, आनंद तीन, क्योंकि अपन दो के लिए डिलीट कर चुके हैं और प्राइमरी के ऑटो इंक्रीमेंट है, ठीक है, प्रीवियस वाला लेता है। चलो बहुत बढ़िया। तो मैं इसको भी कमेंट कर देता हूँ यार, क्योंकि अभी मैं करने जा रहा हूँ फेच ऑल डेटा के लिए, ठीक है। तो मैं इसके लिए करूँगा क्या यार, मैं इसको भी कॉपी, इसको भी कॉपी कर लूँ क्या? नहीं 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 यार, हाँ कॉपी कर लेता हूँ, मैं आपको समझा दूंगा क्या करना है, ठीक है। क्योंकि मैं यार अभी आप नहीं यार मैं लिखता हूँ यार, नहीं तो फिर आप बोलोगे यार भाई आप कॉपी की जा रहे हो, ठीक है। मैं सबसे पहला अपना वाला ट्राई कर लेता हूँ भाई, ट्राई एक्सेप्ट यूज कर लेता हूँ, ट्राई ट्राई, उसके बाद एक्सेप्ट, एक्सेप्ट भाई एक्सेप्ट, एक्सेप्ट एक्सेप्शन एज ई, ठीक है। मतलब मैं इसको एक्सेप्शन जो आएगा उसको प्रिंट करूंगा क्या एक्सेप्शन है, ठीक है। फिर मैं ट्राई में क्या करूंगा, एसक्यूएल क्वेरी लिख देता हूँ, जो मैं क्वेरी मैंने एक एसक्यूएल लिख के दिखाता हूँ भाई, नहीं तो आप बोलोगे कि भाई आप एसक्यूएल क्वेरी ही क्यों नाम का वेरिएबल लिख रहे हो, ठीक है। <laughs> तो मैं एसक्यूएल एसक्यूएल ही लिखता हूँ, ठीक है, एसक्यूएल। उसके बाद मैं इसमें क्वेरी में लिखता हूँ, मैं इसको एफस्ट्रिंग की तरह यूज करूंगा ताकि मैं कुछ अगर ना भी करूँ तो चलेगा यार, क्योंकि मुझे अंदर कुछ आईडी वीडियो में कुछ तो फेच कर नहीं रहा हूँ, मैं सारा डेटा ले रहा हूँ, ठीक है। तो मैं कर रहा हूँ select star from table name मेरा क्या है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यार, मैं बहुत तेज भूल जाता हूँ यार, इसलिए मैं कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। स्टूडेंट डेटा, मुझे पूरा डेटा मिल गया, ठीक है। तो अभी मैं करूँगा क्या, मैं करने वाला, मुझे तो पूरा डेटा मिल गया भाई। तो अभी मैं फिर से माई मैं क्वेरी अपना चला देता हूँ यार, माई कर्सर पे डॉट एग्जीक्यूट, यार एग्जीक्यूट करता हूँ, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट में मैं एसक्यूएल डाल देता हूँ। मैं अगर अगर यहाँ पे मैं जो एसक्यूएल है वेरिएबल ना भी बनाऊँ, मैं इसको बस कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूं एसक्यूएल की जगह पे तो भी चलेगा यार, बट मैं एक सेपरेट वेरिएबल नाम नेम बना के आपको बता रहा हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और आपको लगे हाँ भाई ये वेरिएबल मतलब यहाँ पे ऐसे पास कर सकते हैं अपन, ठीक है। अपना अगर समझ लो कॉम्प्लेक्स क्वेरी हो गया, ठीक है, आप उसमें सब क्वेरी यूज कर रहे हो, ज्वाइन यूज कर रहे हो, तो इसमें आप कितना लिखोगे यार, फिर आपको एंटर मारना पड़ेगा, नीचे में जो अपना ब्रैकेट क्लोज हुआ पैरेंथेसिस वो नीचे आ जाएगा। इससे अच्छा यार एक जगह पे एक स्ट्रिंग में स्टोर कर लो, डॉक स्ट्रिंग में भी आप स्टोर कर सकते हो, फिर उसको यहाँ पे यूज कर लो, ठीक है, बेस्ट प्रैक्टिस है, ठीक है।
फिर उसके बाद यार मेरा ना यार अभी मुझे ना मुझे कुछ डीबी में कुछ इंसर्ट वगैरह तो करना नहीं है या फिर आ, कुछ अपडेट वगैरह नहीं करना, डिलीट नहीं करना, मुझे ना डेटा चाहिए, डेटाबेस से डेटा चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, मैं जो माई कर्सर है मेरा, मैंने जो क्वेरी एग्जीक्यूट किया उसमें से मैं फेच कर लेता हूँ जो अभी क्वेरी मुझे दिया, जो मुझे क्वेरी ने रिजल्ट दिया, फेच ऑल, ठीक है। यार फेच ऑल ना एक लिस्ट देता है, तो मैं इसको करता हूँ लिस्ट ऑफ डेटा, ठीक है, लिस्ट ही देता है आई थिंक सो, ठीक है। मैं एक बार चला के देख लेता हूँ लिस्ट देता है कि क्या है, ठीक है। तो मैं इस मेथड को एक बार चलाता हूँ फेच ऑल को, देखता हूँ कि मेरा रिजल्ट में आता क्या है, ठीक है। तो मैं इसको रिटर्न कर देता हूँ, मैं इसको रिटर्न कर देता हूँ यार, या फिर मैं रिटर्न ना करके यहीं पे प्रिंट करा देता हूँ, ठीक है। मैं यहीं पे प्रिंट करा देता हूँ, चलो यार ये भी बढ़िया रहेगा, ठीक है। अपन चाहे तो यार फंक्शन के थ्रू रिटर्न भी करा सकते हैं, बट मैं यहीं पे प्रिंट कर रहा हूँ। मैं प्रिंट कर रहा हूँ लिस्ट ऑफ डेटा, और मैंने साथ ही साथ मुझे इसका टाइप भी चाहिए, ठीक है, कि आई थिंक कि अपना लिस्ट ही रहता है, देख लेते हैं अपन, ठीक है। एक बार मैं रन कराता हूँ, यार मैंने कुछ कॉल नहीं किया, ठीक है। मैं यहाँ पे फिर से एक कर दे रहा हूँ method calling, method calling for fetching the data, fetching the data, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो यार मैं यहाँ पे फेच ऑल डेटा का कॉल कॉल कर दे रहा हूँ। यहाँ पे कुछ आया, मैं आर्ग्यूमेंट पास नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो मेथड है has no attribute fetch all, fetch all, fetch all, fetch all. नहीं भाई आ, क्या है भाई, फेच ऑल है यार, क्यों इश्यू आ रहा है? फेच का एफ कैपिटल होता है I think so, I think so my cursor fetch. यार मैं अगर कुछ अपने को इश्यू आएगा तो हम गूगल कर लेंगे, ठीक है। Has no attribute fetch all. तो यार मैंने सेम जो प्रॉब्लम अपने लेटेस्ट ब्लॉग पे सॉल्व किया था, तो मैं वहां पे जाके देख सकता हूँ कि मैंने किया था क्या, ठीक है, जिसको मैंने अभी ओपन हमने ओपन ही किया था। गेट ऑल में fetch all, oh sorry my bad, ठीक है। यहाँ पे एफ भी स्मॉल में रहेगा और ए भी स्मॉल में रहेगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो अभी ये चल जाना चाहिए यार, मैं इसको फिर से रन कर रहा हूँ, ठीक है। ये ना लिस्ट यार, हमने जैसा बोला था लिस्ट में वैल्यू देगा अपने को, ठीक है। सारे सारे जो डेटा है उसको लिस्ट में करके दे देगा, ठीक है। देखो यार यहाँ पे दो रिकॉर्ड्स है अपने पास, पहला अपना ये आ गया दीपक का जो रिकॉर्ड हम रिकॉर्ड इंसर्ट किया था, आनंद का, ठीक है, और जो टाइप है लिस्ट है, ठीक है। तो यार मैं इसको अच्छे से भी प्रिंट करना कर सकता हूँ अगर अगर अपन चाहे तो, ठीक है। आ, लिस्ट मतलब एक टप्पल का लिस्ट बना के दिया, ठीक है, टप्पल का लिस्ट बना के दिया है। तो अगर आप चाहो कि इसको बढ़िया से प्रिंट कर लो तो यार मैं एक बार करके दिखाता हूँ। For item in list of data, list of data, तो मैं यार लिस्ट ऑफ डेटा मैं प्रिंट करता हूँ। मैं चाहूँ तो आइटम, ये ऑब्जेक्ट है क्या, मैं इसमें से नेम प्रिंट कर सकता हूँ, मैं ट्राई करता हूँ। आई थिंक कि नहीं कर सकते हैं, बट अगर हम ट्राई करें तो क्या हो सकता है, क्योंकि यार ये ना एक टप्पल दे रहा है, ठीक है, तो एरर मुझे देगा, ठीक है, हैज नॉट करेक्ट टप्पल। मैं आपको जैसा बोला टप्पल मतलब कि यहाँ पे मैं इसको अपन जैसे स्लाइसिंग के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। जीरो इंडेक्स पे क्या है, मैं जीरो क्यों यार, मुझे नेम चाहिए ना, तो मैं नेम चाह मैं नेम प्रिंट कर ले रहा हूँ, दीपक आनंद, करेक्ट। तो यार ये अपना एज एक्सपेक्टेड है, ये स्पेस कहाँ से आ रहा है यार बीच में, ये कहाँ से आ जा रहा है, ठीक है। इसको मुझे देखना है, तो मैंने कहीं प्रिंट लगा के रखा है क्या, कहीं पे तो प्रिंट लगा के रखा है, कहीं पे तो प्रिंट लगा के रखा है यार, देखना पड़ेगा, ठीक है। बट बाकी तो सब एकदम झकास चल रहा है यार, एकदम बढ़िया से चल रहा है, ठीक है। तो अगर आप चाहो इसको मस्त फॉर्मेटिंग में लिख दो, आ, यहाँ पे कर दो, क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे उसका नेम, फिर उसके बाद ईमेल आईडी, यहाँ पे मैं एक बार करके दिखाता हूँ यार, मैं थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर ही देता हूँ आपके लिए, ठीक है। मैं करता हूँ आइटम, आइटम के जीरोथ इंडेक्स पे, मतलब आईडी क्या है, उसके बाद उसका मैं थोड़ा सा चाहूँ तो बीच में स्पेस दे सकता हूँ, ठीक है। यार अगर ऐसे ना करते हुए मैं क्यों कॉम्प्लिकेटेड करूँ, मैं एक स्ट्रिंग लगा देता हूँ ना भाई, मैं बोलता हूँ आईडी, आईडी बढ़िया से आईडी, फिर इसका आईडी देता हूँ, क्या देता हूँ आइटम में जीरोथ इंडेक्स पे, ठीक है। फिर उसके बाद आईडी हो गया, फिर उसके बाद स्पेस देके कॉमा देके, ठीक है, कॉमा देके, फिर उसके बाद हो गया नेम, नेम एकदम बढ़िया से मैं उसका नेम दे रहा हूँ, मैं आइटम के जीरो वन इंडेक्स पे अपना नेम है, ठीक है। फिर उसके बाद कॉमा देके ईमेल, मैं फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ यार, आप इसको स्किप कर सकते हो नो डाउट, ठीक है। तो आप अगर अभी डेटाबेस से कनेक्ट कर लिए हो, CRUD operation आपका परफॉर्म हो गया है, तो भाई आप वीडियो को एकदम मस्त स्किप कर सकते हो। मैं एकदम मस्त बस फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने फॉर्मेटिंग कर लिया है, मैं एक बार इसको रन कर लेता हूँ, ठीक है। तो क्या कितना बढ़िया से मुझे आउटपुट दे रहा है, आईडी एक है, इसका नेम दीपक है, ईमेल तिवारी है, आईडी तीन है, ठीक है। तो यार ये बस फॉर्मेटिंग था, बट अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। मैं आशा करता हूँ कि आपको python की सहायता से MySQL database को कनेक्ट करना आ गया होगा, ठीक है। और आपको CRUD operation मैंने अभी करके बताया भाई, इंसर्ट मैंने डेटा किया है, अपडेट किया है, उसके बाद डिलीट किया है, तो यार आपको CRUD operation तो आ ही गया होगा, ठीक है। तो उसके लिए यार एक लाइक तो बनता है, ठीक है, और सब्सक्राइब भी बनता है। चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो भाई, फैला दो सबको, सबको आना माँगता है CRUD operation, ठीक है। अब हम अगले वीडियो में यार मैंने कुछ आ, मैंने कुछ प्लान किया, मैंने फ्लास्क के थ्रू एपीआई आपको क्रिएट करके बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आपको फ्लास्क एपीआई क्रिएट करना है तो आप नीचे कमेंट में मुझे बस कमेंट कर दो भाई कि मुझे फ्लास्क एपीआई क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, आपका बहुत धन्यवाद।